तो एक बार फिर से स्वागत करता हूं पॉलिटेक्निक और पैरामेडिकल के number one channel study with Ritesh में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Bihar polytechnic 2021 का पेपर कैसा था, किस टाइप के प्रश्न पूछे गए थे आपके इस परीक्षा में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग इस चैनल पर नए हो, पहली बार हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को हिट कर लो। चलिए स्टूडेंट, क्वेश्चन है प्रकाश संश्लेषण के द्वारा प्रकाश से कौन सी गैस निकलती है। तो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा प्रकाश से कौन सी गैस निकलती है? तो बच्चों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑक्सीजन। ठीक है, ऑक्सीजन जो है ये गैस निकलती है। चलिए अगला प्रश्न है, किसको गर्म करने पर प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है? किसको गर्म करेंगे जिससे प्लास्टर ऑफ पेरिस बनेगा? तो बच्चों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा जिप्सम। जिप्सम जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसका केमिकल फार्मूला क्या होता है बच्चों? C A S O four two H two O. ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न ये पूछा था बच्चों, धोवन सोडा में जल अणुओं की संख्या कितनी होती है? देखिए कितने सिंपल सिंपल प्रश्न पूछे गए थे। धोवन सोडा में जल अणुओं की संख्या कितनी होती है? तो ये बच्चों टेन होती है, टेन एच टू ओ। ठीक है, हाँ जी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, कौन सर्वोत्तम विद्युत का चालक है? यानी यहाँ पे सबसे अच्छा विद्युत का चालक कौन होता है ये पूछा था बच्चों। तो ये कौन होता है? चांदी होता है, है ना, चांदी होता है, यानी एजी जिसको सिल्वर कहते हैं। ठीक है, हाँ जी। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न ये है। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, साबुन के निर्माण के दौरान किसका प्रयोग किया जाता है? तो साबुन के निर्माण के दौरान किसका प्रयोग किया जाता है? ग्लिसरॉल का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, ग्लिसरॉल का प्रयोग किया जाता है साबुन के निर्माण के दौरान। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, किसमें 20 परमाणु होता है? तो किसमें 20 परमाणु होता है बच्चों? तो ये कैल्शियम में होता है, है ना, यानी कैल्शियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है? 20 होता है, है ना। इसके बाद अगला प्रश्न है, सबसे पहले वैक्सीन कहाँ लॉन्च हुआ था? अब यहाँ पे देश का नाम पूछा है या फिर वैक्सीन का नाम पूछा है ये तो नहीं पता, बट मैं आपको दोनों बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले वैक्सीन जो है ये कौन सा लॉन्च हुआ था या कहाँ लॉन्च हुआ था ये मैं दोनों बता देता हूँ। तो सबसे पहले वैक्सीन जो है ये रशिया में लॉन्च हुआ था, यानी रूस में लॉन्च हुआ था। और इस वैक्सीन का नाम क्या था स्टूडेंट? स्पुतनिक वी। ठीक है, ये भी याद रखिएगा, स्पुतनिक वी जो है इस वैक्सीन का नाम था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और अगला प्रश्न है, सोडियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है? बच्चों Na यानी सोडियम, और इसका एटॉमिक नंबर पूछ लिया है कितना होता है, आप सभी बच्चे जानते होंगे 11 होता है, है ना। उसके बाद अगला प्रश्न है, पानी में कौन सा धातु सबसे ज़्यादा घुलनशील है? यानी पानी में कौन सा मेटल जो है जो सबसे ज़्यादा सॉल्वेंट होता है, घुलनशील होता है? तो ये बच्चों ये कौन सा हो जाएगा? तो ये सोडियम हो जाएगा, ठीक है, सोडियम, ओके, सोडियम हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, शीशे का कांच कैसा दिखाई देता है? शीशे का कांच कैसा दिखाई देता है? तो बच्चों ये तो वाइट होता है, शीशे का जो कांच होता है ये कैसा दिखाई देता है? वाइट दिखाई देता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, अब देखिए स्टूडेंट अगला प्रश्न ये था, नाइट्राइट के कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? नाइट्राइट के कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं बच्चों? तो ये होते हैं दस, ठीक है। तो यदि आप लोगों ने दस इलेक्ट्रॉन दिए हैं देन आपका आंसर सही है, ठीक है स्टूडेंट। देखिए बहुत ही सिंपल सिंपल प्रश्न पूछे गए हैं। अब देखिए स्टूडेंट अब अगला प्रश्न ये है, क्लोरोफॉर्म में क्लोरीन परमाणुओं की संख्या कितनी होती है? तो देखो क्लोरोफॉर्म का जो रासायनिक सूत्र होता है वो क्या होता है? C H C L three. तो अब आप ही बताइए ना, इसमें क्लोरीन परमाणुओं की संख्या कितनी है? तो तीन है, तो आंसर क्या है? तीन हो जाएगा, ठीक है। और इसके बाद पूछा है बच्चों कॉपर का अयस्क, तो कॉपर का अयस्क कौन होता है? क्यूप्राइट होता है, ठीक है। क्यूप्राइट जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर बैगनी किरण कौन सा गैस नहीं आने देता? तो पृथ्वी पर जो पैराबैंगनी किरणें हैं, अल्ट्रावायलेट रेज जो हैं, ये कौन सा गैस नहीं आने देता? तो बच्चों ये ओजोन गैस नहीं आने देता, यानी ओ थ्री जो कि ऑक्सीजन के तीन परमाणुओं से मिलकर बनने वाली गैस होती है ओजोन, ठीक है। तो दोस्तों मुझे इतना ही क्वेश्चन मिला था, ठीक है। अगर आप लोगों के पास और भी क्वेश्चंस हैं तो आप लोग जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पर भेजिए। टेलीग्राम चैनल पे जाना होगा, वहाँ सर्च करना होगा स्टडी विथ Ritesh, और आप लोग जो है आप लोग को जितने डाउट्स हैं, जो भी क्वेश्चंस आप लोग के पास हैं, तो आप लोग जो है इस चैनल पर भेजिए। मैं एक वीडियो फिर से लेकर आऊँगा और उस वीडियो में मैं न्यूमेरिकल्स वगैरह और मैथ्स वगैरह के जो क्वेश्चन होंगे उनको सॉल्व करवाऊंगा, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।